Friends, welcome back to Studykar. मैं हूं आपका दोस्त प्रभाकर। दोस्तों, daily current affairs की सीरीज में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज daily current affairs में डिस्कस करेंगे 21 मई 2022 से related most important current affairs. तो दोस्तों, आप इस लेक्चर को बहुत ही ध्यान से सुनिएगा, लास्ट तक सुनिएगा। लास्ट में आपसे कुछ क्वेश्चन पूछे जाएंगे तो उनके आंसर आपको कमेंट बॉक्स में देना है। दोस्तों, ये जो क्वेश्चन होंगे ये इसी लेक्चर से रिलेटेड होंगे, तो आप इस लेक्चर को ध्यान से सुनिएगा। अगर आप इसका pdf प्राप्त करना चाहते हैं तो pdf मिलेगा Telegram Channel पर, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, तो वहां से आप इसका pdf जो है आसानी से डाउनलोड कर सकते हैं। इसके अलावा अगर आप किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो आप अपने चैनल Studykar को फॉलो कर लें और बेल आइकॉन जरूर दबा लें, जिससे आपको समय पर और सबसे पहले नोटिफिकेशन मिल सके। चलिए फ्रेंड्स, पहला क्वेश्चन डिस्कस करते हैं, ध्यान से सुनिएगा। पहला क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट है। भारत की मुक्केबाज निकहत जरीन ने हाल ही में विश्व महिला बॉक्सिंग चैंपियनशिप के फाइनल में कौन सा मेडल जीता है? तो दोस्तों, जो निकहत जरीन है उन्होंने विश्व महिला बॉक्सिंग चैंपियनशिप में कौन सा मेडल जीता है? आंसर होगा इसका गोल्ड मेडल। कौन सा मेडल जीता है दोस्तों? गोल्ड मेडल। ठीक है, तो अभी हाल ही में विश्व महिला बॉक्सिंग चैंपियनशिप का जो आयोजन है वो टर्की के इस्तांबुल में किया गया। टर्की का एक शहर है इस्तांबुल, वहां पर विश्व महिला बॉक्सिंग चैंपियनशिप का आयोजन किया गया। टर्की की कैपिटल नहीं है इस्तांबुल, ठीक है। टर्की की कैपिटल क्या है? अंकारा है। ठीक है दोस्तों, तो टर्की का एक शहर है इस्तांबुल, तो वहां पर विश्व महिला बॉक्सिंग चैंपियनशिप का आयोजन किया गया, जिसमें जो भारत की निकहत जरीन है उन्होंने गोल्ड मेडल इसमें हासिल किया है। तो दोस्तों, ये आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट खबर है और ये आने वाले एग्जाम के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ठीक है दोस्तों, आप ध्यान से सुनते जाइएगा इनके बारे में, क्योंकि आने वाले एग्जाम के लिए ये टॉपिक बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है। तो अगर हम बात करें दोस्तों निकहत जरीन की, तो वो कहाँ की रहने वाली हैं? तो वो हैदराबाद की रहने वाली हैं। और हैदराबाद कहाँ की कैपिटल है दोस्तों? तेलंगाना की कैपिटल है। तो निकहत जरीन ने बावन किलोग्राम भार वर्ग में टर्की के इस्तांबुल में विश्व महिला चैंपियनशिप के फाइनल में गोल्ड मेडल जीता है। ठीक है, इन्होंने थाईलैंड के प्लेयर को हराया, यानी कि इनके सामने कौन सी, किस देश की खिलाड़ी थी? थाईलैंड की। तो उन्होंने थाईलैंड की खिलाड़ी को हराया है। ठीक है दोस्तों, आप इनकी कैटेगरी को जरूर याद रखिएगा, क्योंकि क्वेश्चन में जब डीप क्वेश्चन पूछा जाता है तो आपसे इसी प्रकार के क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं। आपसे ये नहीं पूछा जाएगा कि कौन सा मेडल जीता है, ये तो सबको पता होता है, लेकिन ज्यादातर लोग जो हैं वो केवल इतना ही याद रखते हैं कि निकहत जरीन ने कौन सा मेडल जीता, तो बता देंगे कि गोल्ड मेडल जीता, लेकिन कितने किरा, कितने किलोग्राम भार वर्ग में जीता ये हमें पता होना चाहिए। तो बावन किलोग्राम भार वर्ग में इन्होंने ये मेडल जीता है। ठीक है दोस्तों, इसके अलावा निकहत जरीन ने 2019 में एशियाई चैंपियनशिप में ब्रॉन्ज मेडल भी जीता था। ठीक है, अगर हम बात करें निखत जरीन की तो उन्होंने विश्व महिला बॉक्सिंग चैंपियनशिप में जो गोल्ड मेडल जीता है, ऐसा करने वाली वो पांचवी भारतीय महिला है। यानी दोस्तों निखत जरीन से पहले चार ऐसी महिलाएं थीं जो विश्व महिला बॉक्सिंग चैंपियनशिप के फाइनल में गोल्ड मेडल जीत चुकी हैं। आने वाले लेक्चर में हम ये डिस्कस करेंगे कि वो कौन-कौन सी महिलाएं हैं जिन्होंने विश्व महिला बॉक्सिंग चैंपियनशिप में फाइनल में गोल्ड मेडल हासिल किया है। तो दोस्तों वो महिलाएं हैं, उनमें पहला नाम है किसका? एमसी मैरी कॉम का। ठीक है, एमसी मैरी कॉम की बात करें दोस्तों तो इन्होंने छह मेडल जीते हैं जीते हैं विश्व महिला बॉक्सिंग चैंपियनशिप में। ठीक है, याद रखिएगा ये बहुत ही बड़ा मुकाम है दोस्तों। एमसी मैरी कॉम ने विश्व महिला बॉक्सिंग चैंपियनशिप में कितने मेडल जीते हैं? छह मेडल जीते हैं। कब कब? पहला 2002 में, 2005 में, 2006 में, 2008 में, 2010 में और लास्ट वाला जीता था 2018 में। ठीक है दोस्तों, इसके अलावा सरिता देवी ने 2006 में, जेनी आर एल ने 2006 में और लेखा केसी ने 2006 में विश्व महिला बॉक्सिंग चैंपियनशिप में गोल्ड मेडल हासिल किया था। ठीक है दोस्तों, तो जो विश्व महिला बॉक्सिंग चैंपियनशिप है यह एक प्रकार से बॉक्सिंग का वर्ल्ड कप कह सकते हैं। ठीक है दोस्तों, तो इसमें अभी हाल ही में जो निकहत जरीन है उन्होंने गोल्ड मेडल हासिल किया है। दोस्तों आपको बॉक्सिंग में एक नाम और याद रखना है, वो नाम है किसका? लवलीना बोरगोहेन का। ये लवलीना बोरगोहेन क्यों यहाँ पर दोस्तों आई हैं तो ध्यान से सुनिएगा। लवलीना बोरगोहेन का नाम इसलिए आया है क्यों क्योंकि इन्होंने टोक्यो ओलंपिक 2020 में, जो कि 21 में हुआ था, तो इसमें इन्होंने बॉक्सिंग में ब्रॉन्ज मेडल हासिल किया है। ठीक है, तो बॉक्सिंग से रिलेटेड थी इसलिए इनका यहाँ पर नाम आया है। तो याद रखिएगा कि जो लवलीना बोरगोहेन है ये असम राज्य से रिलेटेड है और इन्होंने टोक्यो ओलंपिक 2020 के अंदर कौन सा मेडल जीता है? ब्रॉन्ज मेडल जीता है। ठीक है दोस्तों, याद रखिएगा कि अभी हाल ही में असम सरकार के द्वारा इन्हें डीएसपी भी बनाया गया है, यानी पुलिस विभाग में इन्हें डीएसपी भी बनाया गया है। तो ये सभी पॉइंट जो है वो आप नोट करते जाइएगा, आपके लिए, आपके एग्जाम के लिए ये सभी पॉइंट बहुत ही इंपॉर्टेंट है। चलिए फ्रेंड्स नेक्स्ट क्वेश्चन डिस्कस करते हैं, ध्यान से सुनिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व मधुमक्खी दिवस यानी वर्ल्ड बी डे किस दिन मनाया जाता है? तो दोस्तों ये क्वेश्चन आप जरूर नोट करिएगा, इसमें स्टार कर लीजिएगा। तो विश्व मधुमक्खी दिवस जो है वो मनाया जाता है कब? 20 मई को। कब मनाया जाता है दोस्तों? 20 मई को। यहाँ पर मधुमक्खी की बात आई है तो मधुमक्खी के पालन को क्या कहते हैं? जब हम मधुमक्खी का इस प्रकार से पालन करते हैं, औद्योगिक स्तर पर पालन करते हैं, तो उसे क्या बोला जाता है? तो दोस्तों याद रखिएगा उसे क्या बोला जाता है? एपीकल्चर बोला जाता है। क्या बोला जाता है? एपीकल्चर बोला जाता है। कई बार एग्जाम में भी पूछा गया है कि मधुमक्खी पालन को क्या बोला जाता है, तो एपीकल्चर बोला जाता है। तो ये जो पॉइंट है ये आप नोट जरूर करिएगा क्योंकि एग्जाम में इस प्रकार के क्वेश्चन जो हैं अक्सर बन जाते हैं। ठीक है, चलिए अब हम बात करते हैं विश्व मधुमक्खी दिवस के बारे में। तो विश्व मधुमक्खी दिवस जो है वो 20 मई 2018 से शुरू हुआ था, यानी पहली बार जो विश्व मधुमक्खी दिवस है ये 2018 में मनाया गया था और हर साल अब 20 मई को ही मनाया जाता है। ठीक है, इस दिवस को याद करने के लिए कारण क्या है तो ध्यान से सुनिएगा। 1734 में एक व्यक्ति थे जिनका नाम था एंटोन जानसा। क्या नाम था? एंटोन जानसा। तो उनका जन्मदिन होता है 20 मई को। ठीक है, तो उनकी याद में ये दिवस मनाया जाता है क्योंकि उन्होंने यानी एंटोन जानसा ने मधुमक्खी पालन में बहुत ही बड़ा योगदान दिया था। ठीक है, तो उनको याद करने के लिए ही विश्व मधुमक्खी दिवस मनाया जाता है। तो यूनाइटेड नेशन के सदस्य राष्ट्रों ने 20 मई को विश्व मधुमक्खी दिवस के रूप में घोषित किया था। और इस दिवस को मनाने के लिए किस देश ने प्रस्ताव रखा था तो याद रखिएगा स्लोवेनिया ने। किसने दोस्तों? स्लोवेनिया ने। ठीक है, तो ये पॉइंट जो है वो आप नोट करते जाइएगा क्योंकि जब आप Current Affairs पढ़ते हैं तो आप इसके नोट्स जरूर बनाइएगा क्योंकि जब हम अपना रिवीजन करते हैं तो ये पॉइंट हमें याद होने चाहिए। इस साल खाद्य और कृषि संगठन यानी एफ ए ओ इस दिवस को मना रहा है और एफ ए ओ के द्वारा एक थीम रखी गई है, ध्यान से सुनिएगा थीम 2022 की। ठीक है, be engaged celebrating the diversity of bees and bee keeping systems. ठीक है, तो ये 2022 की थीम है, तो इसको आप नोट जरूर करिएगा। ठीक है दोस्तों, चलिए फ्रेंड्स नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। हाल ही में केंद्र सरकार ने भारतीय कपास परिषद के गठन की घोषणा की है, इसके अध्यक्ष कौन होंगे? तो दोस्तों हाल ही में जो सेंट्रल गवर्नमेंट है उसने ये कहा है कि भारत सरकार के द्वारा एक भारतीय कपास परिषद यानी काउंसिल की स्थापना की जाएगी। ठीक है, तो इसके अध्यक्ष कौन होंगे? तो इसके अध्यक्ष होंगे सुरेश भाई कोटक। कौन होंगे दोस्तों? सुरेश भाई कोटक। तो सुरेश भाई कोटक जो हैं वो भारतीय कपास परिषद के अध्यक्ष होंगे और अभी हाल ही में जो केंद्र सरकार है उसने ये घोषणा की है कि वो भारतीय कपास परिषद की स्थापना करेगा। ठीक है दोस्तों, चलिए इससे रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट हैं तो ध्यान से सुनते जाइएगा। जो कपास परिषद होगी वो कपास के क्षेत्र में सुधार लाने के लिए चर्चा करेगी, विचार विमर्श करेगी और एक मजबूत कार्य योजना बनाएगी, यानी कि कपास के क्षेत्र में किस प्रकार से सुधार किए जा सकें, किस प्रकार से उसको बढ़ावा दिया जा सके, तो इस प्रकार का काम किसका होगा? जो कपास परिषद बनेगी, यानी भारतीय कपास परिषद जो बनेगी वो इस प्रकार की योजनाएं लागू करेगी। एक पॉइंट है दोस्तों, नोट करिएगा, 2019-20 में भारत का कपास उत्पादन 170 किलोग्राम के 36.04 मिलियन बैलस था। ठीक है दोस्तों, गट्ठर देखे आपने, कपास के बहुत सारे बहुत बड़े बड़े गट्ठर होते हैं, तो 170 किलोग्राम का एक गट्ठर, तो वो कितने मिलियन थी? छत्तीस दशमलव जीरो चार मिलियन बैलस थे। ठीक है दोस्तों, तो ये पॉइंट याद रखिएगा, इतना उत्पादन 2019-20 में हुआ है। भारत में कपास का सर्वाधिक उत्पादन गुजरात करता है, ये 2018-19 की रिपोर्ट के अनुसार भारत में जो कपास का सर्वाधिक उत्पादन है वो किसके द्वारा किया जाता है? गुजरात के द्वारा किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ध्यान से सुनना है। हाल ही में सुप्रीम कोर्ट ने राजीव गांधी हत्याकांड के किस दोषी को रिहा करने का आदेश दिया है? बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में भी बन सकता है। तो राजीव गांधी हत्याकांड के किस दोषी को रिहा करने का आदेश दिया है सुप्रीम कोर्ट ने? तो उस दोषी का नाम है एजी पेरारीवलन। क्या नाम है दोस्तों? एजी पेरारीवलन। तो जो एजी पेरारीवलन है उसको सुप्रीम कोर्ट ने हाल ही में सजा से मुक्त कर दिया है। इसके पीछे का कारण हम जानेंगे दोस्तों कि सुप्रीम कोर्ट ने आखिर ऐसा क्यों किया है, इतना गंभीर अपराध और फिर भी सुप्रीम कोर्ट ने इस प्रकार का फैसला क्यों लिया। चलिए हम समझते हैं। ठीक है, तो सुप्रीम कोर्ट ने पूर्व प्रधानमंत्री राजीव गांधी की हत्या के एक दोषी एजी पेरारीवलन को हाल ही में रिहा कर दिया है और ये रिहा किया है सुप्रीम कोर्ट ने अनुच्छेद 142 के अंतर्गत। ठीक है, अब ये भारतीय संविधान का अनुच्छेद 142 क्या कहता है, ठीक है, तो ध्यान से सुनिएगा। जो अनुच्छेद 142 है ये कहता है कि किसी भी कारण से किसी भी मामले को लंबित नहीं रखा जा सका, यानी कि किसी बिना कारण के किसी भी मामले को लंबित नहीं किया जा सकता है। ठीक है, और अगर लंबित किया जाता है तो सुप्रीम कोर्ट स्वतः संज्ञान लेकर के उस पर फैसला सुना सकती है। ये हमारे भारतीय संविधान का अनुच्छेद 142 कहता है। तो 142 के दो पार्ट हैं। जो फर्स्ट पार्ट है वो यही कहता है कि अगर कोई भी मामला है बहुत दिनों से लंबित है, बिना किसी कारण के लंबित है, तो उसको लंबित नहीं रख सकते हैं। ठीक है, उस पर फैसला सुनाना जरूरी है। चलिए फ्रेंड्स, अब एजी पेरारीवलन को क्यों यहां पर उसे छूट दी गई या फिर उसे रिहा किया गया, चलिए इसको हम समझ लेते हैं। हुआ क्या कि दोस्तों उसे 2014 में अदालत के द्वारा उम्र कैद की सजा सुनाई गई। ठीक है, और उसके पहले वो फांसी की सजा पर 16 साल काट चुका था, यानी उसे फांसी की सजा सुनाई गई थी 2014 के पहले। ठीक है, और वो 16 साल अपनी सजा काट चुका था। अब इसके बाद 2014 में वो जो फांसी की सजा थी उसको उम्र कैद की सजा में बदला गया। इसके बाद दोस्तों 2015 में जो तमिलनाडु के राज्यपाल हैं, उस तमिल तमिलनाडु के राज्यपाल के पास पेरारीवलन ने अनुच्छेद 161 का के तहत क्षमा याचना मांगी कि वो उसे क्षमा किया जाए। ठीक है दोस्तों, और इसके बाद जो तमिलनाडु की जो गवर्नमेंट थी उसने भी कैबिनेट में ये प्रस्ताव रखा कि जो पेरारीवलन है इसे रिहा कर दिया जाए। ठीक है दोस्तों, अब कैबिनेट ने जो प्रस्ताव पारित किया उसको राज्यपाल के पास भेजा कि आप क्षमा याचना पर इसकी सुनवाई करिए, लेकिन जो राज्यपाल महोदय थे उन्होंने इस पर कोई प्रतिक्रिया नहीं दी और वो मामला अपने पास रखे रहे। ठीक है, इसके बाद दोस्तों फिर सुप्रीम कोर्ट मामला जाता है, राज्यपाल से पूछा जाता है कि आप इस मामले को मामले पर सुनवाई करिएगा, इस पर क्या करना है आपको। ठीक है, तो राज्यपाल जो है उसको राष्ट्रपति के पास भेज देते हैं कि राष्ट्रपति महोदय इस पर फैसला सुनाएंगे। राष्ट्रपति महोदय भी अपने पास रख लेते हैं, वो भी इस पर कोई फैसला नहीं सुनाते हैं। तो दोस्तों इसमें होता क्या है कि बिना किसी कारण के इसको लंबित किया जा रहा था। ठीक है, अब चूंकि राज्य की जो कैबिनेट थी उसने तो फैसला सुना दिया था कि इसकी जो दया याचिका है उस पर सुनवाई की जाए। ठीक है, अब कैबिनेट ने जो फैसला सुनाया है वो तो राज्यपाल को मानना पड़ेगा। तो अब इस प्रकार से सुप्रीम कोर्ट ने स्वतः संज्ञान लेते हुए इस पर सुनवाई की और जो पेरारीवलन था उसको रिहा कर दिया। ठीक है, अब दोस्तों हम समझते हैं राजीव गांधी हत्याकांड को। तो राजीव गांधी हत्याकांड क्या है, चलिए इसको हम समझने का प्रयास करते हैं, थोड़ा सा आप ध्यान से सुनते जाइएगा। 21 मई उन्नीस सौ इक्यानवे, यानी जिस दिन आप ये लेक्चर सुन रहे हैं उसी दिन की बात है, यानी 21 मई को आप ये लेक्चर सुन रहे हैं तो 21 मई उन्नीस सौ इक्यानवे को तमिलनाडु के श्री पेरम्बुदुर में एक रैली के दौरान एक आत्मघाती विस्फोट हुआ था, जिसमें हमारे देश के पूर्व प्राइम मिनिस्टर राजीव गांधी की मौत हो गई थी। ठीक है, बम ब्लास्ट हुआ था। तो इसी मामले में पेरारीवलन को 11 जून उन्नीस सौ इक्यानवे में गिरफ्तार कर लिया गया था, जब वो केवल 19 साल का था। ठीक है, 28 जनवरी उन्नीस सौ अंठानवे को पेरारीवलन और उसकी सहयोगी नलिनी को के सहित 26 लोगों को मौत की सजा सुनाई गई थी। पेरारीवलन, नलिनी और 26 लोगों को मौत की सजा सुनाई गई थी कब? उन्नीस सौ अंठानवे में। फिर 11 मई उन्नीस सौ निन्यानवे में सुप्रीम को सुप्रीम कोर्ट ने मुरुगन, संथान और पेरारीवलन और नलिनी की मौत की सजा को बरकरार रखा था। ठीक है दोस्तों, इस पेरारीवलन ने क्या किया था थोड़ा सा आप समझिएगा। इस पेरारीवलन ने क्या काम किया था कि जो बॉम्ब ब्लास्ट हुआ था उस बॉम्ब ब्लास्ट की जो बैटरी थी उसको कलेक्ट किया था, इसलिए ये दोषी माना गया था। ठीक है दोस्तों, चलिए फ्रेंड्स, आशा करते हैं कि ये जो पूरा मामला था ये आपको समझ में आ गया होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन डिस्कस करते हैं, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आज के इस लेक्चर में, तो आप ध्यान से सुनते जाइएगा। चलिए फ्रेंड्स, नेक्स्ट क्वेश्चन है, ध्यान से सुनना है। क्वेश्चन है, हाल ही में किस देश के वैज्ञानिकों ने सौर मंडल के बाहर रहने योग्य पृथ्वी जैसे ग्रहों की खोज के लिए अंतरिक्ष दूरबीन के माध्यम से आकाश का सर्वेक्षण करने के लिए एक प्रोजेक्ट को तैयार किया है, यानी एक प्रोजेक्ट का प्रस्ताव रखा है। अब आप इस न्यूज को, इस प्रश्न को ध्यान से समझिएगा। प्रश्न ये है दोस्तों कि वह कौन सा देश है या किस देश के वैज्ञानिकों ने यह कहा है कि वो सौरमंडल से बाहर पृथ्वी जैसा एक ग्रह खोज रहे हैं, यानी उसको खोजने के लिए एक अंतरिक्ष दूरबीन का उपयोग कर रहे हैं और वो आने वाले समय में वो पृथ्वी जैसा ग्रह जो है वो खोज लेंगे। तो ऐसा प्रस्ताव किस देश के वैज्ञानिकों ने रखा है? तो वो रखा है दोस्तों चाइना के वैज्ञानिकों ने। ठीक है, तो चाइना के जो वैज्ञानिक है वो ये कह रहे हैं कि वो पृथ्वी जैसा ग्रह खोजेंगे अंतरिक्ष दूरबीन के माध्यम से। उन्होंने कहा है कि वो सौरमंडल से यानी पृथ्वी से करीब करीब बत्तीस प्रकाश वर्ष दूर इस ग्रह की खोज करेंगे। प्रकाश वर्ष आया है तो प्रकाश वर्ष किसका मात्रक होता है? तो याद रखिएगा डिस्टेंस का मात्रक होता है। ठीक है, और जो चाइना जो है वो हाल ही में बहुत बड़े बड़े कार्यक्रम कर रहा है और वो अपने अंतरिक्ष कार्यक्रम में भी तेजी ला रहा है। अभी उसने ये कहा है कि वो इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन का उपयोग नहीं करेगा। अब वो क्या करेगा कि अपना खुद का अंतरिक्ष स्टेशन बनाने जा रहा है। अभी इसरो के वैज्ञानिकों ने भी एक बहुत ही बड़ी घोषणा की है। ठीक है, इसरो जो भारतीय अंतरिक्ष एजेंसी है उसने भी एक बड़ी घोषणा की है। उसने ये कहा है कि 2024 में, कब दोस्तों? 2024 में शुक्रयान भेजा जाएगा शुक्र ग्रह के लिए। ठीक है, तो ये सभी पॉइंट जो है वो आप नोट कर लें, एग्जाम में यहां से क्वेश्चन बन सकते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस देश में डेफ ओलंपिक्स 2021 की मेजबानी की है? तो वह कौन सा देश है दोस्तों जिस देश ने डेफ ओलंपिक्स 2021 की मेजबानी की है? अब आपको समझना है ये डेफ ओलंपिक्स क्या है। तो दोस्तों हमारे देश में ऐसे लोग जो किसी अंग से आ, काम नहीं कर पाते हैं उन्हें दिव्यांग बोला जाता है। तो ऐसे दिव्यांग जो सुन नहीं पाते हैं, हैं उन्हें डेफ बोला जाता है। तो दोस्तों जो सुन नहीं पाते हैं उनका ओलंपिक्स ही कहलाता है डेफ ओलंपिक्स। क्या कहलाता है? डेफ ओलंपिक्स। ठीक है दोस्तों, तो हाल ही में जो डेफ ओलंपिक्स है 2021 का, ये किस देश में हुआ है? तो ये ब्राजील में हुआ है। कहाँ हुआ है दोस्तों? ब्राजील में। और ये ब्राजील जो है ये किस महाद्वीप का देश है? तो याद रखना है कि जो दक्षिण अमेरिका महाद्वीप है उसका एक देश है। ठीक है, तो वहां पर अभी हाल ही में डेफ ओलंपिक्स का आयोजन किया गया है। इसमें हम भारत का प्रदर्शन देखने वाले हैं कि भारत ने किस प्रकार का प्रदर्शन किया है। तो दोस्तों डेफ ओलंपिक्स भारत में भारत जो है वो नवे स्थान पर रहा है, यानी नौवें स्थान पर रहा है और इसमें 16 मेडल जीते हैं। कितने मेडल जीते हैं दोस्तों? इंडिया ने 16 मेडल जीते हैं, जिसमें से 8 गोल्ड हैं, एक सिल्वर है और 7 ब्रॉन्ज मेडल। ठीक है, तो ये पॉइंट जो है वो आप नोट करिएगा। पहले स्थान पर कौन सा देश रहा है जिसने पदक जीते हैं सबसे अधिक? तो वो रहा है यूक्रेन। तो यूक्रेन ने 138 पदक, अमेरिका दूसरे स्थान पर रहा है, इसने 55 पदक जीते हैं और ईरान तीसरे स्थान पर रहा है, इसने 40 मेडल जीते हैं। ठीक है दोस्तों, तो 2021 का जो डेफ ओलंपिक्स था यह इसका 24वां संस्करण था और ब्राजील के कैक्सियास डो सुल नामक शहर में आयोजित किया गया था। ठीक है दोस्तों, आशा करते हैं कि ये लेक्चर आपको पसंद आ रहा होगा। तो दोस्तों आप इसे लाइक जरूर करें और शेयर कर दें सभी दोस्तों को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ओवर कप 2022 का खिताब हाल ही में किसने जीता है? स्पोर्ट्स से रिलेटेड क्वेश्चन है। तो ओवर कप 2022 का खिताब जो है वो हाल ही में किसने जीता है? दक्षिण कोरिया ने जीता है। किसने जीता है दोस्तों? दक्षिण कोरिया ने जीता है। अभी हाल ही में आपने सुना होगा कि भारत ने थॉमस कप जीता है और थॉमस कप जो है वो किससे रिलेटेड है? तो थॉमस कप जो है वो बैडमिंटन से रिलेटेड है। तो जिस प्रकार से थॉमस कप बैडमिंटन से रिलेटेड है, उसी प्रकार से ओवर कप भी बैडमिंटन से ही रिलेटेड है। याद रखना है कि जो थॉमस कप है ये पुरुषों के लिए होता है और जो ओवर कप है ये किसके लिए होता है? महिलाओं के लिए होता है। ठीक है, तो ओवर कप जीता है दक्षिण कोरिया ने और थॉमस कप जीता है किसने? इंडिया ने। ठीक है दोस्तों, तो दक्षिण कोरिया और इंडिया ये दोनों आपको देश याद रखने हैं। ठीक है, चलिए इससे रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट हैं उनको हम डिस्कस कर लेते हैं। दोस्तों जो ओवर कप है 2022 का, ये कहां पर आयोजित हुआ? तो ये बैंकॉक थाईलैंड में आयोजित हुआ। ठीक है, तो बैंकॉक थाईलैंड का जो इम्पैक्ट एरिना एरिया है वहां पर इसका आयोजन किया गया था और दक्षिण कोरिया ने यानी साउथ कोरिया ने दूसरी बार ओवर कप का खिताब अपने नाम किया है। सबसे अधिक बार चाइना ने पंद्रह बार जीता है इस कप को। ओवर कप की शुरुआत उन्नीस सौ सत्तावन से की गई थी। इसमें वर्तमान में सोलह टीमें हिस्सा लेती हैं। और दोस्तों ओवर कप जो है वो किसके नाम पर रखा जाता है? रखा गया है इसका नाम बेटी ओवर के नाम पर, जो कि एक ब्रिटिश महिला थी। ठीक है दोस्तों, और ये बैडमिंटन की खिलाड़ी थी। तो उन्होंने कहा कि जिस प्रकार से पुरुषों के लिए आयोजन होता है बैडमिंटन का एक कप होता है, उसी प्रकार से महिलाओं के लिए भी एक कप का आयोजन होना चाहिए। तो उनके नाम पर दोस्तों ओवर कप की शुरुआत उन्नीस सौ सत्तावन से की गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन डिस्कस करते हैं, ध्यान से सुनिएगा दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेपाल में भारत के नए राजदूत कौन बने हैं? तो नेपाल में भारत के नए राजदूत कौन बने हैं? नवीन श्रीवास्तव बने हैं। अभी हाल ही में कुछ दिनों पहले आपने एक न्यूज सुनी होगी कि जो विनय मोहन क्वात्रा थे वो नेपाल के राजदूत थे, लेकिन अब उन्हें विदेश सचिव बना दिया गया है। क्या बना दिया गया है दोस्तों? विदेश सचिव बना दिया गया है। तो भारत के विदेश सचिव कौन बन गए हैं? विनय मोहन क्वात्रा। अब ये नेपाल के, नेपाल में भारत के राजदूत थे, तो अब वो पद खाली हो गया था। तो अब विनय मोहन क्वात्रा की जगह नवीन श्रीवास्तव को नेपाल में भारत का नया राजदूत नियुक्त किया गया है। ठीक है दोस्तों, तो ये पॉइंट जो है वो आप नोट जरूर करते जाइएगा। ठीक है, बात आई है यहां पर नेपाल की, तो नेपाल से रिलेटेड जो भी इंपॉर्टेंट पॉइंट है दोस्तों, नेपाल की बात करें तो यह भारत का पड़ोसी देश है, यानी भारत का पड़ोसी देश कौन है? नेपाल है। और भारत की वह कौन कौन से स्टेट हैं जिनकी सीमा नेपाल से लगती है? तो उत्तराखंड, उत्तर प्रदेश, सिक्किम, पश्चिम बंगाल और बिहार की सीमा जो है वो नेपाल से लगती है। नेपाल की जो कैपिटल है वो क्या है? काठमांडू है। और यहाँ की जो मुद्रा है वो नेपाली रुपया है। विद्या देवी भंडारी जो है वो राष्ट्रपति हैं कहाँ की? नेपाल की। और शेर बहादुर देउवा जो हैं वो यहाँ के प्राइम मिनिस्टर हैं। तो ये सभी पॉइंट जो हैं वो आप नोट करिएगा। चलिए अब आपसे कुछ क्वेश्चन पूछे जाएंगे जो कि इसी लेक्चर से रिलेटेड होंगे, तो आप उनको बहुत ही ध्यान से सुनते जाइएगा। ठीक है, ये क्वेश्चन आपके एग्जाम के लिए भी इंपॉर्टेंट होंगे और आप इनके जवाब कमेंट बॉक्स में जरूर दीजिएगा। पहला क्वेश्चन है, लवलीना बोरगोहेन ने टोक्यो ओलंपिक 2020 में कौन सा मेडल जीता था? दूसरा क्वेश्चन है, उबर कप किस खेल से रिलेटेड है? और तीसरा क्वेश्चन है, नेपाल की राष्ट्रपति कौन है? तो इन तीनों प्रश्नों के आंसर जो है वो आप कमेंट बॉक्स में जरूर दीजिएगा, हमें इंतजार रहेगा आपके आंसर का। ठीक है दोस्तों, अगर आप अपनी तैयारी अनअकैडमी पर करना चाहते हैं तो राजा गुप्ता को फॉलो करें, कोड यूज करें राजा नंबर वन। इसी प्रकार से आप हमें खबरी ऐप पर भी फॉलो कर सकते हैं, जहां पर आपको मोस्ट इंपॉर्टेंट ऑडियो लेक्चर मिल जाते हैं, तो आप खबरी पर हमें जरूर फॉलो करें। अगर आपको ये लेक्चर पसंद आया है तो आप इसे लाइक करें और शेयर जरूर कर दें सभी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर। जय हिंद, वंदे मातरम।